लास्ट क्लास में हमने क्या क्या कर लिया उन सबको भी देखते हुए अब टू बी कंटिन्यू आगे चलते हैं। चलिए सर, देखिए हमने देख लिया था कि अकाउंट्स का एक ब्रांचेस ही है, ये हमारा तीन ब्रांचेस में से सेकंड ब्रांचेस चल रहा है। हमने सिलेबस भी देख लिया था और फिर हमने कॉस्ट को बाइफिकेट भी किया था कि भैया डायरेक्ट होता है और इनडायरेक्ट होता है। डायरेक्ट में जो रॉ मटेरियल से रिलेटेड चीजें होती है उसे डायरेक्ट बोलते हैं, इनडायरेक्ट। खर्चे का एक नया नाम देखा था, ओवरहेड के नाम से जाना जाता है। वेजेस को नए नाम से लेबर के नाम से जाना जाता है आपका। इसके बाद हमने कुछ थ्योरी वगैरह देखा था, इसके नए नए नाम हैं। और हमने क्या किया था, एक सवाल भी ट्राई किया था, लेकिन उससे पहले हमने cost sheet जो था वो करा था हमने। सर cost sheet क्या होता है? cost sheet का ये फॉर्मेट था, यानी सर इसके अंदर हमें सबसे पहले प्राइम कॉस्ट निकालना होता है, फिर ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट निकालना होता है, फिर नेट फैक्ट्री कॉस्ट निकालना होता है, फिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालना होता है, फिर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और कॉस्ट ऑफ सेल्स। ये सिनेरियो था हमारे। कितने हेडिंग थे? एक, अगर मैं हेडिंग की बात करूं तो सर कितने हेडिंग थे? एक हेडिंग, दो हेडिंग, तीन हेडिंग, चार हेडिंग, पांच हेडिंग। और जो बच्चे भी आज नई क्लास में ज्वाइन हुए हैं तो मैं कहूंगा कि पहले पुरानी वाली जरूर क्लास देख लीजिएगा। लाइव सेक्शन में भी होगा, अलग से फोल्डर भी बना होगा, वहां पे आप देख सकते हैं, इजीली आप ट्रेस कर सकते हैं कि कैसे रहने वाला है सारी क्लासेस वगैरह एंड ऑल। इसके बाद हमने इसी को और डिटेल में एक फॉर्मेट बना के दे रखा था, उसी फॉर्मेट में थोड़ा सा प्रेजेंटेशन इंप्रूव करके हमने देखा था कि भैया कहाँ पे क्या क्या चीजें आती है और कैसे कैसे रहते हैं। और इसके अंदर आने वाले कुछ एक्सपेंसेस को भी हमने डिटेल में देखा था कि फैक्ट्री ओवरहेड में क्या आता है सर, और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो एडमिन में क्या आता है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में क्या आता है मैक्सिमम। फिर दोबारा हमने cost sheet को बनाने के लिए देखा, भैया सबसे पहला हेड है प्राइम कॉस्ट, दूसरा हेड है हमारा सर नेट फैक्ट्री कॉस्ट, तीसरा हेड है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, चौथा हेड है cost of sorry prime cost, gross factory, net factory, cost of production, cost of sold और कॉस्ट ऑफ सेल्स। ये हमारे सारे हेडिंग्स थे। इसके बाद हमने इसको क्यों किया जाता है, यहाँ पे क्या क्या चीजें देखा जाता है, वो सारा पॉइंट्स मैंने यहाँ पे कर दिया था, सारा पॉइंट्स मैंने वहां पे कर दिया था। और इसके बाद एक सवाल देखा था, उस सवाल में थोड़ा सा एरर रह गया था कि थोड़ा सा एक एरर रह गया था। क्या एरर रह गया था उसमें? थोड़ा सा एक थोड़ा सा एरर रह गया था सर, क्या एरर रह गया था सवाल में देख लेते हैं, उसको करेक्ट कर लीजिएगा। इसका टोटल 63 नहीं था, इसका टोटल क्या था बच्चों ने बताया कि सर ये टोटल 63 नहीं है, तो मैंने देखा भाई सही बोल रहे हैं। कितना आ रहा है इसका टोटल? इकसठ हजार दो सौ आ रहा है। तो सर इसका अगर इकसठ हजार दो सौ है तो इसका भी टोटल चेंज हो जाएगा। कितना बन रहा है इसका टोटल? तिरसठ हजार नौ सौ पचास। तो सर ये भी चेंज हो जाएगा, ये भी तिरसठ हजार नौ सौ पचास ही बनेगा, है ना, तिरसठ हजार नौ सौ पचास। नाउ ये चेंज होके आ जाएगा हमारा, तो बस एक चीज ये बताना था, पैंसठ हजार तीन सौ रुपए। और एक सवाल इसको तो नहीं करेंगे, वो सेम रिपीटेड है। एक और सवाल हम करेंगे, फिर करने से पहले लेकिन हम फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सर cost sheet बनाएंगे और पहले पहले हेडिंग लिख लेंगे हम, जैसे कि पहले हम लिखते आए थे। तो cost sheet में कितने हेडिंग थे सर? टोटल पांच हेडिंग है ना, याद है ना cost sheet में। पहला क्या था सर? प्राइम कॉस्ट। दूसरा क्या था? ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। तीसरा क्या था? नेट फैक्ट्री कॉस्ट। और सर चौथा क्या था? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। चलिए जगह की जरूरत पड़ेगी हमें डेफिनेटली, तो हम थोड़ा यहां यूज कर लेंगे। सर हम पहले अगर हेडिंग लाएंगे तो दिक्कत नहीं होगा, हो सकता है, लेकिन अगर आप वो वाला स्ट्रेटेजी फॉलो करोगे ना, वर्किंग नोट वाला, तो दिक्कत नहीं होगी फिर आपको, आपको पता है कितने लाइन में कितना जाना है। मैं अंदाजे इसके अंदर मान लेता हूं कि यहाँ पे मेरा प्राइम कॉस्ट आएगा, पहला आएगा सर प्राइम कॉस्ट। सर इस सवाल में और देखते हैं सर, ये जो जितने भी सवाल है ना, सारा का सारा आपका नॉर्मली आपकी किताब के ही सवाल है, महेश्वरी मित्तल के सवाल है, कुछ पास्ट ईयर के भी क्वेश्चन है, तो उस हिसाब से मैंने बनाए हुए हैं। मैं इसमें थोड़ा सा बस समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इजी वे में। सर डब्ल्यू आई पी है क्या यहाँ, चेक कर लेते हैं। सर नहीं है डब्ल्यू आई पी, तो इसके बाद जो हेडिंग बनेगा ना, यहां मान लेते हैं फैक्ट्री कॉस्ट। फैक्ट्री कॉस्ट के बाद फिर क्या हेडिंग बनने वाला है? कॉस्ट ऑफ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बाद यहीं पे मैं अगेन कर रहा हूं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, इसके बाद आएगा cost of goods sold sir, इसके बाद आएगा हमारा कॉस्ट ऑफ सेल्स। हेडिंग मैंने बना दिया पहले, और आपने भी यही करना है, ये हेडिंग ना आपको पता होना चाहिए और इजीली बन जाएगा तो हमारा काम थोड़ा सा आसान हो जाता है जल्दी करने का, क्योंकि हम एक ही बार में फिर कर सकते हैं। कहता है calculate cost of raw material consume. तो सर कंज्यूम तो मैंने बताया था आपको कि यहां पे लिखते हैं रॉ मटेरियल या जिसे परचेज कहते हैं हम, इसमें प्लस कर देते हैं ओपनिंग स्टॉक किसका और माइनस कर देते हैं क्लोजिंग स्टॉक किसका, कंज्यूम ही आता है। तो ये पूछा गया है एक स्टार्टिंग से देख लेते हैं। कहता है ओपनिंग रॉ मटेरियल कितने का है सर, एक हमें ये निकालना है और दूसरा निकालना है हमें बी पार्ट कहता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालेंगे, सी कहता है cost of goods sold, D कहता है अमाउंट प्रॉफिट एंड सोल्ड। तो एक तरीके से इस फॉर्मेट को अगर हम एक बार पूरा कर लेते हैं तो जो जो सवाल पूछा सबके जवाब इजीली दे सकते हैं। तो सबसे पहले रॉ मटेरियल ओपनिंग है पांच हजार रुपए, ये लीजिए मैंने लिख दिया पांच हजार रुपए। इसके बाद क्या देता है सर सवाल में, इसके बाद देता है फिनिश गुड्स का चार हजार रुपए, ओपनिंग ही है। तो फिनिश गुड्स कहाँ पे कनेक्ट होता है सर, ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालने से पहले, तो यहाँ प्लस हो जाता है ओपनिंग का स्टॉक और माइनस हो जाता है सर हमारा क्लोजिंग का स्टॉक। तो एफजी का रहता है, रहने वाला है, तो एफजी का दे रखा है सवाल में कितने, चार हजार। इसके बाद क्लोजिंग रॉ मटेरियल दे रखा है कितने, चार हजार। देखो ये चीजें अगर ऐसे करोगे बड़ा आसान हो जाएगा। फिनिश गुड्स का कितना है हमारा, पांच हजार। इसके बाद रॉ मटेरियल परचेज कहता है पचास हजार। तो बड़ी सीधी सी बात है, उसने कंज्यूम पूछा था तो इसको टोटल कर देते हैं, तो एक हजार रुपये प्लस में आ रहा है, fifty one thousand rupees raw material क्या है हमारा। इसको अलग हेडिंग से बना के दे दीजिए या इसके आंसर को रिटर्न करते टाइम पे आप ऐसे भी लिख सकते हैं, A part B part C part करके लिख दीजिए लास्ट में नीचे। यानी हमने ये भी कर लिया सर, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया। Wages paid to the labour, अब वेजेस के बारे में जब कुछ ना बोला जाए कि wages paid to the labour, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं हम, बड़ी सिंपल सी बात है कि हमारा डायरेक्ट ही माना जाएगा। वेजेस कितने का वेजेस है, बीस हजार।
इसके बाद है चार्जेबल एक्सपेंस, ये भी डायरेक्ट होता है। कितने रुपए हैं? दो हजार। मैं इसको थोड़ा नीचे शिफ्ट करता हूं, चलिए यहां आएगा ये। जो जो लिख देता जाएगा लिखता जाएंगे। चार्जेबल एक्सपेंस हो गया। Rent rate and taxes, sir rent rate and taxes बताया नहीं है तो हम ऑफिस का मानेंगे, यानी एडमिन, फैक्ट्री के बाद admin expense, admin expense rent कितने रुपए का? पांच हजार का। पावर, पावर हमारा कहां आता है? पावर कितने का? दो चार सौ, चौबीस सौ। फॉर्मेट में बताया था। Factory heating and lighting clear है सर? हीटिंग एंड लाइटिंग कितने? दो हजार। फैक्ट्री इंश्योरेंस, फैक्ट्री का इंश्योरेंस कितने का है हमारा? एक हजार रुपए। एक्सपेरिमेंटल कहां पे होता है एक्सपेरिमेंट? फैक्ट्री में। कितने रुपए? पांच सौ रुपए। Sale of wastage raw material, तो हमेशा याद रखिएगा जो वेस्टेज रॉ मटेरियल बेचते हैं ना, यहां से माइनस कर दीजिए। Sale of wastage raw material, क्योंकि जब खरीदा था तो प्लस कर रहे हो, तो बेच रहे हो तो क्या कर दोगे इसको माइनस। ये पहले पॉइंट डिस्कस नहीं किया था, अब मैंने आपको बता दिया ये बात। ऑफिस मैनेजमेंट सैलरी, तो यहां आ जाएगा, ऑफिस से रिलेटेड बोल दिया इसने, कितने का? चार हजार। इसके बाद office printing stationery, printing and stationery कितने? दो सौ रुपए। सैलरी ऑफ सेल्समैन, सेल्समैन की सैलरी तो कहां आ जाएगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद, तो यहां सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, आगे आपका किसका कमीशन? सेल्समैन का, है ना? हाँ, सेल्समैन का सैलरी कितने रुपए आ गया सेल्समैन का salary? दो हजार। कमीशन टू ट्रेवलिंग एजेंट तो यहीं पे आ जाएगा।
जो हमारा एजेंट होगा बेचने के लिए जा रहा होगा। कहता है सेल्स, लास्ट में डाल देते हैं हम सेल्स। सवाल कहता है सर सेल्स हमारा एक लाख रुपए का। देखिए तो क्वेश्चन कितना, मतलब आप अगर इस तरीके से चलोगे तो दिक्कत नहीं होने वाली, आपको बड़ी इजीली समझ में आ भी रहा होगा। और भी पहली क्लास तो लेना जरूरी है। चार्जेबल एक्सपेंस फैक्ट्री में आएगा, बच्चे कह रहे हैं सर चार्जेबल एक्सपेंस फैक्ट्री में आएगा, क्यों भाई फैक्ट्री में क्यों आएगा? ये डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, चार्जेबल सीधा रॉ मटेरियल पे किया जाता है, ठीक है। आ, जितने बच्चे लेट ज्वाइनिंग हुए हैं वो तो मिल जाएगा, बाकी मैं फिर अगेन कहूँगा कि डेली बेसिस पे जो बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं ना, पुरानी वीडियो देखिए, ज़्यादा ज़्यादा लंबी, पिछली थोड़ी लंबी होगी, मैं आज की क्लास भी थोड़ी शॉर्ट रखूँगा ताकि नए वाले बच्चों को थोड़ी दिक्कत ना हो। तो fifty one thousand, twenty thousand, two thousand two hundred, seventy three, seventy three कितने आ गए? टू हंड्रेड। ओके, ये आएगा बहत्तर हजार, बहत्तर हजार आठ सौ माइनस चार सौ, बिल्कुल सही। चौबीस सौ, दो हजार, एक हजार और पाँच सौ, सेवेंटी एट सेवन हंड्रेड, पाँच हजार, चार हजार, दो सौ, eighty nine, eighty seven nine hundred, eighty seven nine hundred, वही टोटल लिखा है। एक हजार माइनस का, माइनस एक हजार, एटी सिक्स नाइन हंड्रेड। सर इसके बाद आ जाते हैं यहाँ प्लस तीन हजार। अभी आपके डाउट भी लेते हैं, रुकिए, नौ सौ। अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या रहेगा सर? प्रॉफिट रहेगा, दैट इज दस हजार एक सौ, दिस इज प्रॉफिट जो एग्जामिनर ने पूछा था। तो हर एक चीज का हम जवाब दे सकते हैं यहाँ। और एक ना ये पॉइंट रह गया, अभी ले रहे हैं, ले रहे हैं डाउट। यहाँ पे ना लिखना भूल गया मैं, फैक्ट्री ओवरहेड लिखना है आपको, ओवरहेड। और यहाँ पे एडमिन तो मैंने लिख दिया, चलो। और कहीं कुछ रह गया क्या लिखना? सेलिंग है, नहीं, ठीक है। चलिए सवाल भी आपको सारा दिख रहा है, सवाल भी मैंने पूरा किया है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन समझा दो, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन समझा दे। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के अंदर क्या था हमारा, ये रहा हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के अंदर क्या था, सबसे पहले हमने प्राइम कॉस्ट निकाला, प्राइम के बाद फैक्ट्री का ऐड किया और फिर ये मैंने करा। आपको कोई पॉइंट इसमें डाउट हो रहा है सर ये वाला खर्चा यहाँ क्यों लिया, तो बताइए आप, ये वाला खर्चा यहाँ क्यों लिया बताइए आप।